ये देखें लग रहा है ना बढ़िया सी कड़ी पकोड़ा देखती ही पता चल रहा है के एक दम रंगत और साथ ही पकोड़े इतने डिलिशित जो देखती ही मुँ में पानी आ गया और खाने में तो है लाजवाब एम शूर ही मेरी रेस्पी आपको बहुत ही पसंद आएगी असलाम अलेकूम आज मैं लेकर आईएँ बहुत ही बढ़िया कड़ी पकोड़ा की रेस्पी जो मैं बिलकल बनाऊंगी देसी अंदार यानि धाबा स्टाइल कड़ी पकोड़ा की रेस्पी अगर आपको पसंद आए तो प्लीस लाइक कीजे और चैनल को सब्क्राइब करना ना भूलें और साथ ही दिये गए बेल एकन को भी जरूर प्रेस कीजे जो बिलकल फ्री है तो बनाना शुरू करते हैं देसी अंदार कड़ी पकोड़ा कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका बैटर त्यार करेंगे एक किलो हमने देह लिए तीन स्पून बेसन मिक्सी जार में हम देई को डाल देंगे थोड़ा सा पानी उसी बरतन में डाल कर ये भी डाल देंगे अब बेसन भी एड़ कर देंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे अब हम इसको बरतन में डाल लेंगे अब हम इसमें एक लीटर के करीब पानी आड़ करेंगे तीन चाय की चमच गी आड़ करेंगे दो से तीन तेज़ पता आदा स्पून जीरा देड़ स्पून लैसन और अद्रका पेस्ट अब हम इसमें जो मिसाले आड़ करेंगे सुरख लाल मिरच चाय का एक चमच हल्दी पॉडर चाय का आदा चमच धनिया पॉडर चाय का एक चमच नमक चाय का एक चमच या हस्वी जरूरत कसूरी मेति चाय का आदा चमच ये सारे स्पाइसिस हम डाल देंगे, मसाले को हम हलका सा बून लेंगे, दो अदद हमने टमाटर लिए जिनका में ने ये पेस्ट बना लिए मसाला हमारा अच्छे से बुन गया है अब हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे अब अच्छे से हम इसको भूनेंगे आंच तेज रखेंगे इसको हम तब तक भूनेंगे जब तक ये टुमाट्रो का पानी एकदम ड्राय न हो जाए मिसाला हमारा बहुत अच्छे से बुन गया है और बहुत ही कलरफुल नजर आ रहा है जब देख सकते हैं साड़े से ये ओल भी निकना शुरू हो गया है अब हम इसमें कड़ी के लिए बैटर बना के रखा था वो एड़ करेंगे अब हम इसको बराबर चम्मज से इस तरीके से मिक्स करते रहेंगे ताके गुठ्लिया न बने इसको हम तब तक चम्मज से मिक्स करते रहेंगे जब तक इसको बॉइल न आ जाए चम्मज के साथ मिक्स करते करते बॉइल आ गया है यह आप देख सकते हैं अब यह अच्छे से बॉइल आना शुरू हो गया है अब हम इसको गाड़ा होने के लिए रख देंगे अब थोड़ा सा हम इसको इस तरीके से डखन लगा देंगे ताकि यह गिरेना आज हम लो टू मीडियूम रखेंगे तक रबन यह 15 से 20 मिट में यह कड़ी हमारी अच्छे से गाड़ी हो जाएगी अब हम पकोड़ों के लिए बैटर त्यार करेंगे अब हम जो पकोड़ों के लिए बैटर त्यार करेंगे दो अदद हमने प्याज लिए जिनको मैंने बिलकल बारीक चॉप कर लिए तीन अदद हरी मिर्चे थोड़ा सा हरा धनिया अब हम इसमें जो मिसाले अड़ करेंगे सुरख लाल मिर्च, चाई का एक चमच, हजदी पॉडर, चाई का आदा चमच, धनिया पॉडर, चाई का एक चमच, नमक, चाई का एक चमच, कसूरी मेती, चाई का एक चमच अब हम इसको मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे फिर उसके बाद आम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करेंगे अच्छे से आमने इसको मिक्स कर लिया है अब हम इसमें चुटकी बार मीठा सोडा आड़ करेंगे यहनी खाने का सोडा अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आम इसको बैटर त्यार करेंगे नाई हम बहुत सफ्ट रखेंगे और नाई बहुत नरम आप देख सकते हैं नाई हमने बहुत नरम रखा है और नाई बहुत सफ्ट बलके इस तरह का ये बैटर होना चाहिए ताकि पकोड़े बहुत ही नरम और टेस्टी बनें अब हम पकोड़ों को फ्राई करेंगे अब हम इसकी सैट चेंज करेंगे कोड़ों को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक दोने तरफ से गोटरना होजें साथ ही मैं एक टेप आपके साथ शेयर कर रही हूं जब आप कोड़ों को फ्राई करें तो कोड़ों को बहुत ही अच्छे से गोल्डन करें क्यूंकि जब हम कड़ी में कोड़े टालते हैं तो तूटना शुरू हो जाते हैं यह आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से यह गोल्डन हो गए है अब हम इनको निकाल लेंगे इसी तरह यह हम दूसरे वाले भी फ्राई का लेंगे आप देख सकते हैं कड़ी हमारी एक दम गाड़ी हो गए है यह देखें अब हम इसमें जो प्कोड़े हमने फ्राई किये थे वो एड़ कार देंगे हमने बहुत ही जदा कड़ी को गाड़ा ने किया क्यूंकि जब प्कोड़े डालते हैं तो यह बहुत ही ठेक हो जाती है इस तरह अब हम कड़ी के लिए तड़का त्यार करेंगे चार स्पून हमने ओइल की लिए दो तेज पाद चार अदद सुरक लाल मिरच दो अदद हमने सबज मिरच लिए जिनको मैंने यह दिर्म्यान में से कटिंग कर लिए यह एड़ करेंगे एक छोटा सा प्याज लिए है जिसको मैंने इस तरीके से कटिंग कर लिए आदा स्पून जीरा अब सब चीजों को हम फ्राइब करेंगे इसको हम तेन से चार मिनट अच्छे तरीके से फ्राइब कर लेंगे यह आप देख सकते हैं यह अच्छे से फ्राई हो गए अब हम इसके उपर गर्मा गर्म दाद देंगे ये देखें लग रहा है ना बड़ी आसी कड़ी पकोड़ा देखते ही पता चल रहा है कि एक दम ब्रंगत और साथ ही पकोड़े इतने डिलिशित जो देखते ही मूँ में पानी आ गया और खाने में तो है लाजवाब अब ये सर्फ करने के लिए एकदम रेड़ी है I'm sure ये मेरी रेस्पी आपको बहुत ही पसंद आएगी लहाज़ा वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों और फैमिली मिमर के साथ जरूर शेयर कीजिए और प्लीस हमारे चैनल को सब्क्राइब कीजिए और साथ ही दिए गया बेल एकटन को जरूर प्रेस कीजिए जो बिलकल फ्री है आप मुझे फेस्बुक पर भी जोईन कर सकते हैं और प्लीस मेरे फेस्बुक के पेज को विजिट कीजिए लाइक कीजिए और इसे फालू कीजिए शुक्रिया थैंक्स फार वाचिंग अलाफेज